नमस्कार, target with Alok online institute में आपका स्वागत है। मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइंस के साथ। भारत को लगा बड़ा झटका, चाबहार परियोजना से ईरान ने किया भारत को अलग, खुद के निवेश से ईरान 2020 तक पूरी करेगा परियोजना। भारत और यूरोपीय संघ के बीच आज होगी अहम बैठक, तमाम रणनीतिक संबंधों को मजबूत बनाने पर दिया जाएगा जोर। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। हाल ही में ईरान सरकार ने भारत को बड़ा झटका दिया। दरअसल ईरान सरकार ने 14 जुलाई को चाबहार परियोजना से भारत को अलग करने का ऐलान किया। ऐलान के तहत ईरान ने कहा कि वह इस रेल परियोजना को भारत की आर्थिक सहायता के बिना पूरा करेगा। इस परियोजना के लिए वह ईरानी राष्ट्रीय विकास निधि से 40 करोड़ डॉलर की धनराशि का उपयोग करेगा। Chabahar port Zahedan railway track बिछाने की प्रक्रिया के उद्घाटन के दौरान ईरान के परिवहन और शहरी विकास मंत्री ने इस बात की जानकारी दी। इस रेलवे परियोजना से भारत को अलग करने के कारणों की वजह के रूप में भारत की ओर से फंड में देरी का हवाला दिया गया। उन्होंने आगे कहा कि ईरानी रेलवे अब उस परियोजना के साथ आगे बढ़ेगा जो मार्च 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। एक अमेरिकी रिपोर्ट के अनुसार पश्चिम एशिया में अमेरिका के साथ विवादों के चलते जल्द ही चीन और ईरान के बीच एक बड़ा समझौता हो सकता है। इसके अनुसार चीन ईरान से बेहद कम कीमतों में तेल खरीदेगा और चीन ईरानी सुरक्षा के लिए घातक आधुनिक हथियार देगा। आपको बताते चलें कि साल 2016 में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ईरान यात्रा के दौरान 1.6 अरब डॉलर के निवेश की चाबहार परियोजना पर हस्ताक्षर हुआ था। इसके तहत चाबहार बंदरगाह का विकास और चाबहार बंदरगाह से जाहेदान के लिए 628 किलोमीटर रेलवे लाइन को पूरा किया जाना था। यह ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान की त्रिक बिंदु से तकरीबन 41 किलोमीटर दूर है। अगर यह परियोजना भारत अपनी भागीदारी में पूरा करता तो यह भारत को अफगानिस्तान सहित शेष मध्य एशियाई देशों के साथ एक वैकल्पिक व्यापार मार्ग की सेवा देता। 15 जुलाई 2020 को भारत और यूरोपीय संघ का 15वां शिखर सम्मेलन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आयोजित किया जाएगा। यह शिखर सम्मेलन कोविड 19 के कारण स्थगित कर दिया गया था। यूरोपीय संघ के अधिकारियों ने 9 जुलाई 2020 को जानकारी दिया था कि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शिखर सम्मेलन में यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष चार्ल्स मिशेल और यूरोपीय आयोग की अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयेन के साथ विभिन्न सामरिक मुद्दों पर विचार विमर्श करेंगे।
समूह के अधिकारियों ने उम्मीद लगाई है कि इस शिखर सम्मेलन से बहुपक्षवाद को बढ़ावा मिलेगा और संयुक्त राष्ट्र व विश्व व्यापार संगठन के संदर्भ में नियमों पर आधारित एक बहुपक्षीय व्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए अपनी प्रतिबद्धता को भी दोहराएँगे। अधिकारियों ने यह भी कहा कि इससे साझा सिद्धांतों, कानून के शासन और लोकतंत्र के मूल्यों के आधार पर रणनीतिक संबंधों को मजबूत बनाने पर जोर दिया जाएगा। भारत में सुरक्षा, जलवायु, पर्यावरण, व्यापार और निवेश, डिजिटल अर्थव्यवस्था और कनेक्टिविटी जैसे क्षेत्रों में सहयोग को बढ़ावा देने के तरीकों पर भी चर्चा होगी। इस सम्मेलन में कोविड 19 महामारी पर विशेष फोकस किया जाएगा और इससे निपटने के लिए वैश्विक सहयोग और एकजुटता पर भी जोर दिया जाएगा। आपको बता दें कि भारत और यूरोपीय संघ साल 2014 से रणनीतिक साझेदार हैं। गौरतलब है कि यूरोपीय संघ 27 देशों का एक राजनैतिक और आर्थिक मंच है। इसका उदय उन्नीस सौ सत्तावन में रोम की संधि के जरिए यूरोपीय आर्थिक परिषद के माध्यम से छह यूरोपीय देशों की आर्थिक भागीदारी से हुआ था। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स के बेल्जियम शहर में स्थित है। और अब अंत में चलते चलते कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालते हैं जिनका सीधा सरोकार आपकी परीक्षाओं से होगा। भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक डॉक्टर पराग चिटनिस को शीर्ष अमेरिकी कृषि अनुसंधान फर्म नीफा के कार्यवाहक निदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया। नीफा संयुक्त राज्य अमेरिका में सभी संघ वित्त पोषित कृषि अनुसंधानों का मुख्य संचालक संस्था है। नीफा के कार्यवाहक निदेशक पद पर नियुक्त करते हुए अमेरिका के कृषि सचिव ने कहा कि डॉक्टर पराग के पास 31 वर्षों का अनुभव वैज्ञानिक अनुसंधान के क्षेत्र में है, जिसका फायदा अमेरिका को मिलेगा। आपको बताते चलें कि पराग चिटनिस ने महाराष्ट्र के कोंकण कृषि विश्वविद्यालय से वनस्पति विज्ञान में एमएससी के बाद दिल्ली के भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान से आनुवंशिकी और जैव रसायन में भी एमएससी किया है। इसके बाद कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय से जीव विज्ञान में पीएचडी हैं। गूगल भारत में Google for India digitalisation fund के तहत 10 अरब अमेरिकी डॉलर यानी लगभग पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगा। यह निवेश गूगल द्वारा भारत डिजिटल अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। कंपनी के सीईओ सुंदर पिचई ने 13 जुलाई को गूगल फॉर इंडिया के वार्षिक कार्यक्रम में इसकी घोषणा किया। आपको बता दें कि गूगल फॉर इंडिया पहली बार साल 2015 में आयोजित किया गया था। इसके बाद से ही हर वर्ष इस कार्यक्रम के तहत गूगल भारत में अपने भविष्य की योजनाओं के बारे में लोगों को बताती है। इसरो प्रमुख डॉक्टर के सिवन को वॉन कर्मन पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। उन्हें यह पुरस्कार मार्च 2021 में पेरिस में दिया जाएगा।
आपको बताते चलें कि यह पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय प्रोफेसर उडुपी रामचंद्र राव थे। उन्हें यह पुरस्कार 2005 में दिया गया। उनके बाद साल 2007 में इसरो के वैज्ञानिक डॉक्टर के कस्तूरी रंगन को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। यह पुरस्कार इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स यानी आईएए के द्वारा राष्ट्रीयता या जेंडर के भेदभाव के बिना हर वर्ष विज्ञान के क्षेत्र में विशेष उपलब्धि के लिए दिया जाता है। इसकी शुरुआत साल 1982 में एरोस्पेस इंजीनियर बियोडर वॉन कर्मन के नाम पर किया गया था, जो आईएए के पहले अध्यक्ष भी थे। वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार अमेरिका लगातार दूसरे वर्ष भी भारत का सबसे बड़ा व्यापार साझेदार है। साल 2019-20 में भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय व्यापार अट्ठासी दशमलव सात पाँच अरब डॉलर रहा, जो साल 2018-19 में सतासी दशमलव नौ छह अरब डॉलर था। वहीं भारत और चीन के बीच द्विपक्षीय व्यापार 2019-20 में घटकर इक्यासी से सत्तासी अरब डॉलर हो गया है, जो 2018-19 में सतासी अरब डॉलर के करीब था। इसके साथ ही भारत और चीन के बीच व्यापार अंतर भी घट रहा है। दोनों देशों के बीच व्यापार अंतर तिरपन दशमलव पाँच अरब डॉलर से घटकर अड़तालीस दशमलव छह अरब डॉलर हो गया है। भारत और चीन के बीच घटते व्यापार की प्रमुख वजह सीमा विवाद और चीन द्वारा लगातार पाकिस्तान समर्थित आतंकवादियों को आर्थिक सहायता देने से जोड़कर देखा जा रहा है। आईआईटी कानपुर द्वारा शुद्ध नाम का एक अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग डिवाइस विकसित किया गया है, जो केवल 15 मिनट में 10 बाई 10 वर्ग फुट के कमरे को कीटाणु रहित करने में सक्षम है। यह डिवाइस स्मार्टफोन से संचालित किया जाएगा, जिसमें सिक्स यूवी लाइट का प्रयोग किया गया है। प्रत्येक यूवी लाइट 15 वॉट की है। इस डिवाइस का उपयोग बड़े पब्लिक स्थलों जैसे cinema hall, mall, school, hospital, कार्यालय को भी कीटाणु रहित करने में किया जाएगा। आपको बताते चलें, यूवी लाइट कई तरह की होती हैं। आमतौर पर सूक्ष्म जीवों को मारने के लिए यूवीसी का उपयोग किया जाता है। यूवीसी मनुष्य के लिए खतरनाक होती है। यह मनुष्य के त्वचा और आंख को क्षति पहुंचाती है। वहीं यूवी के अन्य प्रकारों में यूवीए और यूवीबी है, जो सनबर्न और समय से पहले बूढ़ा होने का प्रमुख कारण होती है। आज के दिन यानी 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस के रूप में पूरी दुनिया में मनाया जाता है। यह दिवस युवाओं में स्किल डेवलप करने के उद्देश्य से मनाया जाता है, जिससे युवाओं को स्वरोजगार के लिए तैयार किया जा सके।
किसी भी देश या उस देश की संस्कृति को उन्नत बनाने के लिए युवाओं का सबसे बड़ा योगदान होता है। इसी को ध्यान में रखते हुए 15 July 2015 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने पहली बार विश्व युवा कौशल दिवस यानी वर्ल्ड यूथ स्किल डे मनाने की घोषणा किया। तब से हर वर्ष युवा कौशल दिवस 15 July को मनाया जाता है। इस समय दुनिया में भारत सबसे ज़्यादा युवाओं वाला देश है, इसलिए भारत के संदर्भ में इसका महत्व और बढ़ जाता है। फिलहाल 8 पीएम के इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।